Hello friends, welcome to your channel BotanyTv. आज के इस वीडियो में हम रिप्रोडक्टिव बायोलॉजी ऑफ Endosperm के सीरीज को कंटिन्यू करेंगे और जानेंगे Endosperm के बारे में। Endosperm क्या होता है और उसका जो अलग-अलग types है उसके डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग उन सारे चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। लेकिन इस सीरीज़ के पहले जो वीडियोज़ हैं यानी कि microsporogenesis, microgametogenesis, megasporogenesis, double fertilisation और भी बहुत सारे हैं, तो उन सबको अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाकर चेक कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले बता देता हूं कि this channel is all about educational videos on biology. So if you are interested then please make sure to hit the subscribe button and press the bell icon, then you never miss any updates from this channel. तो अभी हम लोग आएंगे हमारे वीडियो के मेन टॉपिक पर जो कि है Endosperm. तो बहुत ही सिंपल भाषा में समझने की कोशिश करेंगे कि Endosperm आखिर होता क्या है। तो देखिए, अगर आप Flowering plants के एक सीड को लेंगे तो उसके स्ट्रक्चर में मेनली तीन पार्ट होता है। एक है आउटर कोट जिसे सीड कोट कहा जाता है, उसके अंदर मौजूद दो चीज़ें, एक है embryo और दूसरा होता है Endosperm. Embryo वो हिस्सा है जिससे कि एक नया प्लांट का जन्म होता है और Endosperm वो हिस्सा है जो कि embryo को लगातार फूड सप्लाई देते रहता है उसके डेवलपमेंट के लिए। So basically endosperm is the mass of tissue which provides sufficient nutrition to the embryo for its development. अगर आपको double fertilisation का प्रोसेस अच्छी तरीके से मालूम है तो आपको ये भी पता होगा कि Endosperm मदर सेल का प्रोडक्शन कैसे होता है। लेकिन फिर भी मैं इस वीडियो में ब्रीफली ये प्रोसेस बता देता हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो। एक बहुत ही आसान और क्लियर कट आइडिया के लिए आप इसे देखिए कि Flowering plants में मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है एंथर और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है कार्पल। एंथर के अंदर डेवलप होता है पोलन ग्रेन्स जो कि है हैप्लॉइड, और दूसरी तरफ कार्पल के अंदर प्रोड्यूस्ड होता है फीमेल गैमेटोफाइट या फिर embryo सैक। अभी जो पोलन ग्रेन है उसके अंदर ही मेल गैमेट या फिर स्पर्म सेल प्रोड्यूस्ड होगा जो कि ऑल्सो हैप्लॉइड होगा। दूसरी तरफ embryo सैक के अंदर टोटल आठ सेल का प्रोडक्शन होता है, लेकिन फर्टिलाइजेशन के लिए इंपॉर्टेंट है एक एग सेल और दो पोलर न्यूक्लियस। तो ये सारा डेवलपमेंटल प्रोसेस हो जाने के बाद होगा double fertilisation यानी कि दो बार फर्टिलाइजेशन।
अभी एम्ब्रायो सैक के अंदर जो एग सेल है वो मेल गैमेट या फिर स्पर्म सेल से फर्टिलाइज होगा, जिसे कहा जाता है सिनगैमी, और प्रोड्यूस्ड होगा एक डिप्लॉयड जाइगोटिक सेल। अभी इसी जाइगोट से बाद में एम्ब्रायो का formation होता है। लेकिन दूसरी तरफ एम्ब्रायो सैक के अंदर जो दो पोलर न्यूक्लियस था, जो कि हैप्लॉइड सेल्स, वो दोनों आपस में फ्यूज्ड होकर एक डिप्लॉयड सेल प्रोड्यूस करता है, जिसे कहा जाता है सेकेंडरी न्यूक्लियस या फिर डेफिनेटिव न्यूक्लियस। अभी एक और मेल गैमेट जो कि एम्ब्रायो सैक के अंदर है वो इस डेफिनेटिव न्यूक्लियस के साथ फ्यूज्ड होता है, जिस प्रोसेस को कहा जाता है ट्रिपल फ्यूजन, और प्रोड्यूस्ड होता है एक triploid सेल। क्योंकि सेकेंडरी न्यूक्लियस डिप्लॉयड था और मेल गैमेट हैप्लॉइड है, सो एक डिप्लॉयड और एक हैप्लॉइड न्यूक्लियस के फ्यूजन से एक triploid न्यूक्लियस प्रोड्यूस्ड होता है, जिसे कहा जाता है endosperm मदर न्यूक्लियस। बाद में जाकर इसी endosperm मदर न्यूक्लियस से धीरे-धीरे endosperm का डेवलपमेंट होता है। सो, यहाँ तक ये जो टोटल प्रोसेस था, उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा है। तो अभी अगर हम इसको सम अप करेंगे तो endosperm के बारे में कुछ की फीचर्स निकल कर आते हैं, जैसे कि पॉइंट नंबर वन, ये एक nutritive tissue है। Point number two, it is triploid in nature. And point number three, इसका जो मेन Function है वो है एम्ब्रायो को फूड सप्लाई करते रहना। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ बहुत अच्छी तरीके से याद रखना है कि एंजियोस्पर्मिक प्लांट में endosperm triploid होता है, लेकिन जिम्नोस्पर्म्स में नहीं। जिम्नोस्पर्मिक प्लांट्स में endosperm हैप्लॉइड होता है, क्योंकि वहां पर endosperm फॉर्म होता है फर्टिलाइजेशन के पहले एक हैप्लॉइड मेगास्पोर न्यूक्लियस से। तो इन छोटी-छोटी चीज़ों को आपको याद रखना पड़ेगा। अभी हम लोग आएंगे endosperm के types पर, जो कि इसके डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग किया गया है। तो देखिए, मान लीजिए ये है एक एम्ब्रायो सैक और इसका फर्टिलाइजेशन, double fertilisation कंप्लीट हो गया है। तो एम्ब्रायो सैक के अंदर अभी एक डिप्लॉयड जाइगोट है जिससे कि एम्ब्रायो बनेगा, और एक triploid endosperm मदर न्यूक्लियस या फिर जिसे प्राइमरी endosperm न्यूक्लियस भी कहा जाता है वो मौजूद है। अभी इसी endosperm मदर न्यूक्लियस का डिवीजन होगा और endosperm का formation होगा, लेकिन वो कैसे होगा इसके ऊपर डिपेंड करके ही endosperm development मेनली तीन तरीके का होता है। एक न्यूक्लियर टाइप, दूसरा सेल्यूलर टाइप एंड तीसरा हेलोबियल टाइप। तो अभी हम लोग जानेंगे न्यूक्लियर टाइप के बारे में। तो देखिए, एम्ब्रायो सैक के अंदर जो endosperm मदर न्यूक्लियस है उसका रिपीटेड डिवीजन होता रहेगा, लेकिन सिर्फ और सिर्फ कैरियोकाइनेसिस होगा, कोई भी साइटोकाइनेसिस नहीं होगा।
यानी कि न्यूक्लियस का बार बार डिवीजन होगा और बहुत सारा न्यूक्लियस तो प्रोड्यूस्ड हो जाएगा, लेकिन न्यूक्लियस के बाहर कोई भी सेल वॉल या फिर सेल मेम्ब्रेन फॉर्म नहीं होगा। तो इसे ही कहा जाता है फ्री न्यूक्लियर डिवीजन। और इस टाइप के Endosperm development को हम कहेंगे न्यूक्लियर टाइप, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियस का डिवीजन होता है। लेकिन देखा गया है कि डेवलपमेंट के एकदम आखिर के स्टेज में जाकर ये सारे फ्री न्यूक्लियस जो है वो फ्री ही रह जाते हैं या फिर उस उनके बाहर वॉल का formation हो जाता है। तो इस टाइप के डेवलपमेंट के एग्जाम्पल क्या-क्या होंगे? तो कैप्सेला, मैंगीफेरा, कैलोट्रोपिस, ये जो जेनेरा हैं इन सब में न्यूक्लियर टाइप देखा जाता है। और एक स्पेशल एग्जाम्पल आपको याद रखना पड़ेगा यहाँ पर कि coconut यानी कि कोकोस नुसीफेरा, इसका जो water होता है वो है न्यूक्लियर Endosperm. इस water में बहुत सारा फ्री न्यूक्लियस मौजूद होता है, इसीलिए इसको लिक्विड सिंसाइटियम भी कहा जाता है। नेक्स्ट अभी हम लोग जानेंगे सेल्यूलर टाइप के बारे में। तो देखिए न्यूक्लियर टाइप और सेल्यूलर टाइप में जो मेन डिफरेंस है वो ये है कि न्यूक्लियर टाइप में फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ कैरियोकाइनेसिस, कोई भी साइटोकाइनेसिस नहीं होता, कोई वॉल formation नहीं होता। लेकिन सेल्यूलर टाइप, इसमें आपको इसके नाम से ही मालूम पड़ रहा है कि यहाँ पर सेल का formation होगा, यानी कि न्यूक्लियस के डिवीजन के बाद ही वॉल formation भी होता है, जिससे कि एक प्रॉपर सेल बनता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो Endosperm मदर न्यूक्लियस है उसका जब डिवीजन होगा ठीक उसके बाद ही वॉल का भी formation होगा। दूसरी बार जब डिवीजन होगा उसके बाद भी वॉल formation होगा, यानी कि साइमल्टेनियसली न्यूक्लियस का डिवीजन एंड वॉल का formation ये चलता रहेगा, जिससे कि बहुत ही जल्दी एक मल्टी सेल्यूलर स्ट्रक्चर प्रोड्यूस्ड हो जाएगा। तो इस टाइप के Endosperm को हम कहेंगे सेल्यूलर टाइप। अभी इस टाइप के एग्जाम्पल्स भी हम देख लेंगे कि ये जो सेलुलर टाइप Endosperm है ये मेनली एनोनेसी, एरिस्टोलोकिएसी, बोराजिनेसी इन फैमिलीज में बहुत ही कॉमन है, जैसे कि पेपेरोमिया, विलर्सिया, एडोक्सा एक्सेट्रा। ओके, तो नेक्स्ट हम लोग आएंगे हेलोबियल टाइप ऑफ Endosperm में। तो देखिए ये इंटरमीडिएट है, न्यूक्लियर टाइप और सेल्यूलर टाइप ऑफ Endosperm का इंटरमीडिएट, और इसका ऐसा नाम है क्योंकि ये मेनली पाया जाता है हेलोबियालिस ऑर्डर के जो plants हैं उनमें ज़्यादा पाया जाता है, इसीलिए इसको हेलोबियल टाइप कहा जाता है। तो इसे इंटरमीडिएट कहा गया है क्योंकि इस टाइप के डेवलपमेंट में न्यूक्लियर टाइप और सेल्यूलर टाइप दोनों ही देखा जाता है थोड़ी बहुत।
तो क्या होता है कि Endosperm मदर सेल जो है उसका जो फर्स्ट डिवीजन होगा तो उसके बाद वॉल का formation होता है, ठीक जैसे सेल्यूलर टाइप में था। तो इससे दो सेल प्रोड्यूस्ड होंगे, एक माइक्रोपाइलर एंड की तरफ और एक चलाजल एंड की तरफ। माइक्रोपाइलर एंड की तरफ जो सेल होगा वो आकार में थोड़ा बड़ा होगा और चलाजल एंड की तरफ सेल थोड़ा छोटा होगा। अभी क्या होता है कि जो माइक्रोपाइलर सेल है उसका न्यूक्लियस का फिर से जब डिवीजन होता है तो सेल्यूलर टाइप की तरह नहीं, अभी होगा न्यूक्लियर टाइप की तरह, यानी कि फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है। बहुत सारा फ्री न्यूक्लियस प्रोड्यूस्ड होता है और एकदम डेवलपमेंट के आखिर स्टेज में जाकर वॉल formation होता है। और दूसरी तरफ जो चलाजल एंड का सेल है उसका एकदम ही डिवीजन नहीं होता या फिर थोड़ी बहुत डिवीजन हो जाता है। और यही रीज़न है कि हेलोबियल को सेल्यूलर और न्यूक्लियर टाइप का इंटरमीडिएट बोला जाता है। अभी इसका भी एग्जाम्पल देख लेंगे। तो मैंने पहले ही बोला कि helobial type of endosperm generally Helobiales order के प्लांट्स में बहुत ही कॉमन होता है, जैसे कि वैलिसनेरिया, लिम्नोफाइटन एक्सेट्रा। सो ये हो गया Flowering plants में Endosperm क्या होता है और उसका डेवलपमेंट कैसे होता है उसके ऊपर एक टोटल डिस्कशन। तो अगर आपका कोई भी डाउट्स हो या फिर कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं उसका जवाब दूंगा। और हाँ, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। So see you in the next video, stay happy, be healthy.